इन पाच भारतिय योधाओं पर होंगी देश भर की निगाहे विंडीज के खिलाफ आखिरी टीड़ट आज वेस्टन डीज के खिलाफ टीड़ट सीरीज अपने नाम कर चुकी टीम इंडिया आखिरी मुकाबले को जीत कर अपने जीत का अंतर टीम से शून्य करना चाहेगी भारतिय टीम के खिलाडियों ने दोनों ही मैच में बेहतरीन प्रदर्शन किया है दूसरी और विंडीज की कोशिश होगी कि वो किसी तरह से बच्चे हुए आखिरी मुकाबले को अपने नाम करें ताक कि आगामी वनड़े सीरीज के लिए खिलाडियों का मनुबल बना रहे दोनों टीम के बीच आखिरी टीड़ट का मुकाबला रोमान चक हो सकता है दूसरी टीड़ट मैच में शांदार बल्लेबाजी की थी उन्होंने सरसट रनकी जबरदस तरधश्त किये पारी खेली रोहित का फॉर्म विश्व कप से अपने चरम पर है उन्होंने दूसरे टीड़ट मैच में शौर गेंदों के खिलाफ बहतरीन खेल दिखाया था सीरीज के आखरी मैच में टीम उनसे उमीद करेगी वेह टीम को एक बार फिर से मजबूत शुरुवात दिलाएं शिखरदवन टीम इंडिया के सलामी बल्लेबाज शिखरदवन पहले चीड़ट मुकाबले में असपल रहे और मात्र एक रन ही बना पाए दूसरे मैच में उन्हें शुरुवात में ली लेकिन उसे वेह बड़े स्कोर में तबदील नहीं कर पाए आखरी मैच में दवन का बला अगर चल गया तो टीम इंडिया की जीत पकी है विन्डीज के खिलाफ तीसरे चीड़ट में दवन अपने पुराने फॉर्म को बरकरार रखना चाहेंगे और गबर वाले अंदाज में लोटना चाहेंगे विराट कोहली टीम इंडिया के कप्तान विराट कोहली के बले से उस अंदाज में अब तक रन निकले नहीं है जिसके लिए वे जाने जाते हैं विश्व कप में उन्होंने अच्छी बल्ले बाजी की थी दूसरे टीड़ट में उन्होंने 28 रन बनाए इस में एक बड़ी पारी खेलकर कोहली चाहेंगे कि टीम को जीत दिलाए और आगामी वन डे सीरीज के लिए अपने फ़ॉम में वापसी करें रवींद्र जडेजा टीम इंडिया के अनुभवी ओल राउंडर रवींद्र जडेजा छोटे फॉर्मेट के स्टार खिलाडी है जडेजा वर्ल्ड कप टीम में शामिल थे विन्डीज के बल्लेबाजों के लिए जडेजा की स्पिन गेंद परिशानी खड़ी कर सकती है जडेजा ने इस सीरीज में शानदार गेंद बाजी की है हाला कि बल्लेबाजी के लिए उन्हें मौके कम भी मिले हैं नवदीब सैनी सीरीज के पहले मैच में डेब्यू करते हुए तीन विकेट जटक कर और पारी का आखिरी ओवर मेडन फेंक कर नवदीब सैनी ने संसनी मचा दी है। उनकी तेजी से आती गेंदों को विंडीज बल्लेबाज समझ नहीं पा रहे हैं। आखिरी टी डट मुकाबले में भी वेह अपनी धारदार गेंदा बाजी से विपक्षी टीम के बल्लेबाजों के लिए मुश्किलें खड़ी कर सकते हैं।